नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि गाइस अगर आपके फ़ोन के अंदर भी वीटा एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि वीटा एप्लीकेशन आपके फ़ोन में नहीं चल रही है तो हम क्या करें, कैसे इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में चलाएंगे, अगर आप जानना चाहते हो तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना है और इसे ऑल पर सेट करना है। इससे आने वाली हमारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले क्या करना होगा, अगर आपके फ़ोन में वीटा की एप्लीकेशन नहीं चल रही है, आप जब भी वीटा एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पर जो है बैक आ जाती है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है, एप्लीकेशन नहीं रन कर रही है आपके फ़ोन में, तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको इंटरनेट कनेक्शन अपने फ़ोन में चेक कर लेना है यहाँ पर, और उसके बाद एक बार फ्लाइट मोड को ऑन करके ऑफ करना है, ठीक है ना। इससे क्या होगा कि आपका इंटरनेट यहाँ से बूस्ट हो जाएगा, जो कि जो भी इंटरनेट की स्पीड रहेगी वो बूस्ट हो जाएगी और यहाँ पर जो है थोड़ा यहाँ पर एप्लीकेशन ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब जो प्रॉब्लम होगी वो यहाँ पर सॉल्व हो सकती है, ठीक है ना। इंटरनेट की वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। अगर इंटरनेट कंप्लीट है, चल रहा है, दूसरी सभी एप्लीकेशन चल रहा है, सिर्फ वीटा ही नहीं चल रहा है, तो आपको क्या करना होगा, वीटा एप्लीकेशन का अपडेट चेक कर लेना, ठीक है ना। तो प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च करना है वीटा, तो वीटा एप्लीकेशन आ जाएगी और उसके बाद यहाँ पर आपको अपडेट चेक करना है कि अगर एप्लीकेशन के अंदर कुछ अपडेट आया होगा तब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पर देख सकते हो मेरी एप्लीकेशन के अंदर अपडेट आया हुआ है वीटा के अंदर, इसी वजह से यहाँ पर मेरी एप्लीकेशन जो है ओपन नहीं हो रही है, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, ऐसे इसे अपडेट कर लेंगे। आपको भी अगर आपके फ़ोन में वीटा एप्लीकेशन में अपडेट आया तो अपडेट कर लेना, आपके फ़ोन में प्ले स्टोर में जाके आपको जो है वीटा एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। तो अपडेट पे जैसे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगी। अपडेट होने के बाद फिर अगर एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, एप्लीकेशन डायरेक्टली आपके सामने ओपन हो जाएगी। लेकिन गाइस अगर फिर भी एप्लीकेशन ओपन नहीं होती है या फिर आपका जो अपडेट आया ही नहीं है, सिर्फ ओपन लिखा हुआ आ रहा है, मतलब एप्लीकेशन ऑलरेडी आपके अपडेटेड है फिर भी एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है सेटिंग में जाएंगे, ठीक है ना। अपनी फ़ोन की सेटिंग को ओपन करेंगे। तो फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद नीचे की साइड में एक ऑप्शन मिलेगा आपको ऐप्स वाला। तो यहाँ पर जैसे ही स्क्रॉल करते जाओगे इस तरह से, तो यहाँ पर नीचे की साइड में एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स वाला। ऐप्स के ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो ऐप्स के ऊपर क्लिक करने के बाद ऊपर की साइड में एक मैनेज ऐप्स वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। मैनेज ऐप्स के ऊपर मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस आपके फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन रहेगी सभी आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, जो भी एप्लीकेशन रहेगी आपके सामने आ जाएगी। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ से अगर एप्लीकेशन सामने नहीं आती है इस तरह से तो यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो, ठीक है ना। मतलब सामने आ जाएगी, आपको ढूंढनी है इसके अंदर एप्लीकेशन, ठीक है ना। तो यहाँ से आपको वीटा ढूंढनी है, अगर वीटा नहीं मिल रही है, इसके अंदर बहुत सारी एप्लीकेशन है इसकी वजह से लिस्ट में नहीं मिल रही है, तो यहाँ से आपको सर्च भी करना है वीटा, ठीक है ना। तो वीटा जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पर ऊपर की साइड में एप्लीकेशन आ जाएगी। तो चलिए हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं।
क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर नीचे की साइड में एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर डेटा। तो यहाँ पर क्या करना होगा, क्लियर डेटा के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा इसके ऊपर क्लिक करके आपको इस डेटा को डिलीट कर लेना है, ठीक है ना। तो डेटा डिलीट करने के बाद यहाँ से आपका जो वीटा का डेटा रहेगा वो क्लियर हो जाएगा। क्लियर होने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम रहेगी वो सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए यहाँ पर हम वीटा को ओपन करते हैं। वीटा ओपन करते ही गाइस यहाँ पर हमारी जो एप्लीकेशन रहेगी ओपन होना स्टार्ट हो जाएगी, मतलब ओपन हो जाएगी। देख सकते हो यहाँ पर अलाउ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन जो है ओपन हो चुकी है। देख सकते हो वीटा यहाँ पर हमारे सामने आ चुकी है, मतलब हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है। तो इस तरह से गाइस अगर आपके फ़ोन में भी वीटा एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को इस तरह से आप जो है ठीक कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।